आज हम मुझूद हैं साणबूर के देवन में और देवन की जो जनता है जो स्थान ये लोग है वेपारिंग हैं उनसे हम यहाँ पर आज बाचीत करेंगे दर्शल जब भी कोई बड़ा क्या तो धरम से जुड़ा मामला हो चाहे राजनिती का से जुड़ा मामला हो तो देवन भी कही न कहीं अपनी एक पैचान रखता है तो ऐसे में देवन के लोगों से आज मत्रा मामले पर चर्चा करना भी बहुत जरूरी है नितिन गुपता जी हमारे साथ हैं कोट ने आजेश दे दिया है कि मत्रा का एसाई सर्वे हो कैसा लग रहा है वाप लोग हमें बहुत अ एसा ही है उसने आज से लगबाग 162 साल जब अंग्रेजों का सासन था तब भी एक निर्णे दिया था कि यह द्रोवर हिंदू धरम की है और आज भी मैं आपको बता दूं कि देर से सही लेकिन हमारी विजय हुई है और यह हमारे लिए बहुत बड़ा चिर्मेंट है जैसे कि अच्छा निर्णे इस सरकार के सासन काल में कोट ने दिया है क्या लगता है आपको अयुद्धा कैशी के बाद मत्रागी बारी मत्रागी बारी तो निश्यत रूप से होनी भी थी यह तो अबसे आपने एक देर साल दो साल पहले एक बजन कनिया मित्तल का सुना भी होगा कि अध्या भी सजादी है मत्रागी सजाएंगे तो भगवान कृष्ण वहां भी जरूर आएंगे तो इस तरह से अब यह सरवे होने जा रहा है तो क्या लगता है कि क्या कुछ निकल कर आएगा वाज़े क्या कुछ देखिये ही तो इतिहास के पन्नों में लिखित है जो को उसका उद्गाटन भी होना है तो ऐसे ही भगवान कृष्ण के जनब मुमी पे भगवान कृष्ण का भव्य मंदिर बनने बहुत जल्दी जा रहा है आप देखते रहिए बहुत जल्दी यह समय नजदीक है अधिकतर चुनार जब हुआ करते थे तो राम मंदिर का मुद ने लेती है वो समाज हित में होता है और जो बिलकुल सही मामले होते हैं उन मामलों की जड़ तक जाके वो बिलकुल निसकर्श सही देती है आज भारतिय जन्ता पार्टी ने राम मंदिर का मुद्धा पहले से भी उठाती चली थी आज उसको हमारे मानने मोदी जी ने साका कर दिया है और कृष्ण जनम भूमी का जो मुद्धा है इस मुद्धे में भी जितना भी सर्वे होगा यह हिंदु धर्म के पक्ष में जाना है और भव्य मंदिर भगवान कृष्ण का महा पर बनना है ठीक है सब्सक्राइब बताए आप क्या कहेंगे इस पर देगे हमने कि यह को पता है कि हिंदु conv NOR के अज्ए आज विराज मान है और बहुत अच्ची सानों सोकसिन hindustis के पर दुरी मंदिर था थर्म में की स्तान के हाई कोट ने निन्ने दे दिया है सर्वे के लिए हम देखते हैं विजे अविस्थे सच्चाई की होगी और जीत हमारी होगी और इस बात को हम नेंदर मोदी जी और योगी जी के नेतत में हम आगे बढ़ रहे हैं और इसमें निश्चित हम जीत हासिल करेंगे अज़क कुछ लोगों का ये भी कहना है कि सिर्फ देश में मंदिर और मज्यीत ही मुद्दे नी होने चाहिए हैं मुद्दे काफी ओर भी हैं उसके मदद सरकार पोचनी चाहिए हम उसको देख रहे हैं और हम मंदिर मेज़ी देखी नहीं लेकिन अगर कोई आच अगर हमारे हमारे धरम पर आती है या हमारे अस्तितु पर आती है तो उसके लिए हम अड़के खड़े है क्या उम्मीद करते हैं कि कब तक इस पर पूरा का कोड़े हम हो जाए गए और कब फिर आप लोगों को मंदिर मिल जाएं गा है धीरे तो यह तो सब म सब कोड़ कशले से बिलकुल भी विब्प हमारी भारतियंता पार्टी जो है केवल विकास की बात करती है, सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास के साथ काम करती है, लेकिन कुछ लोग जो इस तरह की सोच रखते हैं, वो इस चीज़ पे पार्टी को मजबूर कर देती है, मानने योगी जी को मोदी जी को आप पार दे यह पहले है धरम पहले है उसके बाद सब सीजी है। पहले कि मतुरा वह हमारी होगी। पहले कि इसकी मतुरा पहले भी आप सकता है। आप बताईए पहले तो मतुरा आभी गी थी देखे पहले भी मतुरा हमारी थी 13.1 एकड की बात थी जिसमें 2.5 एकड पुराने जो विक्रान ताय थे आकरान ताय थे उन्होंने उस पे जबरदस्ती मंदिर को तोड़के मस्जिद बना दी थी और उसके सारे सबूत ASI ने 162 साल पहले भी दिये थे अभी भी दिये हैं क्योंकि अगर आप उसका देखेंगे उस मस्जिद को तो उसमें कमल का फूल बनावा है चारो तरफ कमल का फूल है उसके उपर गुम्बन निकले वे हैं जो उसकी में चोटी है जो हिंदू धरम में होता है कलश कलश के उपर जो बना होता है वो कहां से आया बहुत सारे ऐसे हैं जो उन्होंने मिटाने का परियास कि हम मिटा दें लेकिन नहीं अब कोट ने जो उसका संग्यान लिया उस पर निड़ने दिया हम सब लोग खुच हैं हिंदू सनातन धरम के सभी लोग खुच हैं और जल्दी वहाँ पर मतलब सर्वे शुरू होगा सर्वे में सारी सच्चाई निकल के आ जाएंगी क्योंकि जो चीजे दिख रही हैं उसे कोई मिटा नहीं सकता जितना भी परियास हो वो ऐसफल परियास था अब हिंदू जाग उठाया और इस पर पूरा सब लोग खटा हो करके जो उन्होंने मन में ठानी थी कि वहाँ पर वापस वो कृष्ण लील जनम भूमी को जंगे मिलेगी आप मतलब बंदावन कितनी बार जा चुके हैं? मैं अनेक बार जा चुका हूँ मैं गिंती तो आपको बता नहीं सकता अभी हाली में पिछले दो महीने पहले भी गया था जब आप वहाँ जाते थे तो उस जगा को देखकर क्या कुछ मन में आता था? हमेशा मन में यह आता था कि जो अतिकर्मन हुआ है या जो आकरांता उने जो किया है हमारे लोगों को मार कर हिंदू सनातन जो जिन्नोंने मंदीर को तोड़ा था और फिर उसके बाद जिन्नोंने उसका विरोध किया उनके परिवार जनों को उन्होंने आतंकित किया कि ये नाम कर दो और फिर मतलब बहुत लंबी वारता तो इसलिए मैं करनी बानेगा उनिस सो क्याओन में एक समझोता हुआ था आब वो समझोता में पार्टी जो है हिंदू जिनके पास वो मंदिर है अभी तीन भाईयों के पास उन्हें छोड़कर बागी लोगों ने कर लिया तो जल्दी हमें लगता है कि वो सब चीज़े ठीक होंगी और मतुरा भी जल्दी काशी और आयुध्या की तरह हमारा होगा तो ये देवन्द के स्थानिये लोग हैं और साफ तोर पर इन सब की एक ही राई यही है कि जो फैसला आया है SI के सरवे का वो काफी सरानिये है और साथ